दोस्तों, आपके घर पर गैस का कनेक्शन तो होगा ही, वो चाहे इंडियन गैस हो, चाहे भारत गैस हो, चाहे एचपी हो, कोई ना कोई तो होगा ही। अधिकतर हर किसी के घर पर है ही। और आप गैस भी लेते होंगे और आपको पता होगा कि सरकार गैस पर सब्सिडी भी देती है। हर सिलेंडर पर आपको कुछ ना कुछ पैसे मिलते हैं। अगर आपका उज्ज्वला के अंतर्गत कनेक्शन होगा तो आपको प्रति सिलेंडर तीन सौ रुपये मिलता है। लेकिन वहीं अगर आपका नॉर्मल कनेक्शन है तो वहाँ पर भी आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट तो नहीं मिलता है, लेकिन पैंतीस रुपये के आसपास आपको वहाँ पर भी मिलता है। हालांकि ये अमाउंट हर स्टेट के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है, लेकिन लगभग इतना मिलता है। और उज्ज्वला कनेक्शन जो होगा वहाँ पर आपको तीन सौ रुपये मिलता ही है, वो तो कंपलसरी है पूरे इंडिया में। किंतु कई लोग हैं जिनको कि नहीं भी मिल रहा है और कई लोग ऐसे भी हैं जो कि चेक नहीं कर पा रहे हैं, उनको मालूम ही नहीं चल रहा है कि उनको सब्सिडी मिल भी रही है या फिर नहीं मिल रही है। तो आज मैं आपको इन सभी सवालों के जवाब देने वाला हूं कि कैसे आप चेक कर सकते हैं कि आपको सब्सिडी मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है, और जिसको नहीं भी मिल रही है तो आखिर क्यों नहीं मिल रही है और क्या करने से उनको सब्सिडी मिलने लगेगी, मिलना शुरू हो जाएगी, इन सभी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके जरूर रखिएगा। मैं हमेशा आपके काम की जानकारियाँ लाता रहता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि सब्सिडी मिलती क्यों नहीं है। यानी कि बहुत से लोगों को तो मिल रही है, लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिनको नहीं मिल रही है, तो आखिर उनको क्यों नहीं मिल रही है। देखिए, आपको पता होगा कि सरकार बीच-बीच में लोगों की केवाईसी करवाती रहती है। अभी लेटेस्ट में आपको मालूम होगा कि राशन कार्ड की ई केवाईसी हो रही है, और अगर आप राशन कार्ड की ई केवाईसी नहीं करवाते हैं तो आपका राशन बंद हो सकता है, आपके राशन कार्ड से आपका नाम भी कट सकता है। और परिवार में जितने भी सदस्य हैं, राशन कार्ड पर जितने भी सदस्यों के नाम हैं, उन सभी को अलग-अलग अपनी ई केवाईसी बायोमेट्रिक के माध्यम से करवानी अनिवार्य है, वरना उनका राशन मिलना बंद हो जाएगा और नाम भी कट सकता है। तो सेम वही प्रक्रिया इसमें भी है। अगर आपका कनेक्शन है और आपने केवाईसी बहुत दिनों से नहीं करवाई हुई है तो फिर आपको सब्सिडी हो सकता है ना मिले या इस वजह से बंद हो गई हो। और दूसरी चीज़ की अगर आपके आधार कार्ड में आपका बैंक लिंक नहीं है तो भी ये समस्या आ सकती है। जी हाँ, क्योंकि एनपीसीआई अगर लिंक नहीं रहेगा, जो डीबीटी होता है, डीबीटी के माध्यम से ही सरकारी पैसा आता है, और अगर डीबीटी लिंक नहीं होगा आपके आधार कार्ड में तो ये भी एक कारण होता है जिसकी वजह से आपको सब्सिडी ना मिले। अगर आपको सब्सिडी नहीं मिल रही है तो फिर आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप अपने गैस एजेंसी पर जाकर अपनी ई केवाईसी करवा लें और ये भी चेक कर लें साथ में कि आपके आधार में आपका बैंक अकाउंट लिंक है या नहीं, यानी एनपीसीआई से लिंक है या फिर नहीं लिंक है। ये दोनों कंडीशंस होना जरूरी है। अगर आप इसको फॉलो नहीं करेंगे तो फिर आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी। और हाँ, एक चीज़ और है कि अगर आप केवाईसी करना चाहते हैं और किसी वजह से अगर आप गैस एजेंसी पर नहीं जा पा रहे हैं, आपको समय नहीं मिल पा रहा है, तो आप ऑनलाइन भी इस प्रक्रिया को कर सकते हैं। जी हाँ, उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आप अपने गैस एजेंसी पर जाएं, अपने डीलर के पास जाएं ही।
ऑनलाइन का भी प्रोसेस दिया गया है, आप ऑनलाइन भी अपनी ई के वाई सी कर सकते हैं। इंडियन गैस की एप्लीकेशन है, वहां से आप कर सकते हैं। उसके अलावा भारत गैस और एचपी की आप पोर्टल के माध्यम से यानी कि वेबसाइट के माध्यम से ई के वाई सी कर सकते हैं। तीनों का प्रोसेस दिया गया है। और इंडियन गैस की ई के वाई सी ऑनलाइन कैसे करते हैं उस पर मैंने प्रॉपर वीडियो भी बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप देखकर बहुत आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल से इंडियन गैस की ई के वाई सी कर सकते हैं। और अगर आपको मालूम नहीं चल रहा है कि आपको सब्सिडी मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है, तो वो भी आप अपने मोबाइल से चेक कर सकते हैं। उसके लिए भी आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। तो सब्सिडी कैसे चेक करेंगे उस पर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप उस वीडियो को देखकर बहुत आसानी से अपनी सब्सिडी चेक कर सकते हैं कि आपको सब्सिडी मिल रही है या फिर नहीं मिल रही है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ऐसे नए नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके ज़रूर रखिएगा। मैं हमेशा आपके काम की जानकारियाँ लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।